Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपको भी यूपी गवर्नमेंट के तरफ से स्मार्टफोन या आपके कॉलेज में टैब मिला है और आप चाहते हो कि yogi modi ka photo हटाकर अपना खुद का wallpaper सेट करना, चाहे आप अपने मोबाइल में सेट करना चाहो या आप अपने टैब में सेट करना चाहो, तो किस तरीके से आप yogi modi ka photo हटाकर अपना खुद का wallpaper सेट कर सकते हो, आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं। तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा और लास्ट तक बने रहिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं विदाउट टाइम वेस्ट के। तो इसके लिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर ऐप को ओपन कर लेना है। अब प्ले, प्ले स्टोर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अपनी जीमेल आईडी पहले तो इस तरीके से लॉगिन कर लेनी है। अगर आपका वर्क जीमेल आईडी है तो यहाँ पर आपको अपना खुद का जीमेल आईडी बना लेना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको अब सर्च कर लेना है योमो लॉन्चर। इस तरीके से आप लिख कर सर्च करोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको एक योमो लॉन्चर ऑफिशियल ऐप देखने को मिल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो थ्री फोर पॉइंट थ्री की रेटिंग इसकी देखने को मिल जाती है। इसी ऐप को आपको अपने स्मार्टफोन में या अपने टैब में इंस्टॉल कर लेना है। जैसे कि मैं टैब में लगाना चाहता हूँ, wallpaper सेट करना चाहता हूँ yogi modi ka photo हटाकर, तो इस तरीके से मैं डाउनलोड कर ले रहा हूँ। अगर आप स्मार्टफोन मिला है आपको, उसमें भी आप इसी तरीके से कर सकते हैं। तो इसे पहले आपको इंस्टॉल कर लेना है। इस ऐप को इंस्टॉल करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको ओपन का ऑप्शन आ जाएगा, तो ओपन के ऑप्शन पर यहीं पर क्लिक कर सकते हैं। बट अगर आप चाहते हो कि अपने टैब से ओपन करना, तो यहाँ पर आपको अपने टैब को ओपन कर लेना और यहाँ पर अपने योमो लॉन्चर ऐप को ओपन कर लेना है। जैसे योमो लॉन्चर ऐप को ओपन करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको नीचे साइन इन विथ गूगल का ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा। इस पर आपको क्लिक करके यहाँ पर आपको अपने जीमेल को इस तरीके से क्लिक कर लेना है। अब जैसे ही जीमेल को क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको इसमें आपका अकाउंट बन जाएगा, यानी कि योमो लॉन्चर ऐप में आपका अकाउंट बन जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपसे बोल रहा है चूज wallpaper. तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको सबसे पहले किसी एक इस तरीके से wallpaper को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नीचे आपको कंटिन्यू का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपको योमो लॉन्चर को इस तरीके से टिक कर देना है। अब जैसे योमो लॉन्चर को टिक करेंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर आपका wallpaper change हो जाएगा, yogi modi ka photo हट जाएगा और यहाँ पर दूसरा फोटो लग जाएगा। अब आपको अपना फोटो लगाना रहे तो किस तरीके से लगाएंगे, तो इसके लिए फ्रेंड्स फिर से आपको योमो लॉन्चर ऐप को ओपन कर लेना है। योमो लॉन्चर ऐप को ओपन करने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर कोई परमिशन अलाउ मांगता है तो अलाउ के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। देन उसके बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको यूट्यूब के जस्ट नीचे शेयर योमो लॉन्चर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सबसे पहले आपको यहाँ पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर किसी एक बंदे को इस तरीके से अपने व्हाट्सएप पर सेंड कर देना। इस तरीके से सेंड कर देंगे फ्रेंड्स। उसके बाद यहाँ से आपको बैक हो जाना है। अब बैक होने के बाद फ्रेंड्स, यहाँ पर आपको फर्स्ट नंबर पर ही ऑप्शन देखने को मिल जाएगा चेंज wallpaper, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे ही चेंज wallpaper के ऑप्शन पर आप क्लिक करोगे फ्रेंड्स तो यहाँ पर आपको सेट कस्टम wallpaper का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब इस पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। अब गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ से आपको किसी एक फोटो को क्लिक कर लेना है। जिस फोटो को आप wallpaper के रूप में सेट करना चाहते हैं अपने टैब या मोबाइल में, उसे आपको यहाँ पर इस तरीके से क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक राइट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है टॉप साइड में, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स तो आपका wallpaper change हो जाएगा। चलिए मैं आपको प्रूफ के लिए यहाँ पर दिखा देता हूँ। जैसा कि आप हमारे देख सकते हैं कि मेरे टैब में wallpaper change हो चुका है, यहाँ पर मैंने अपना खुद का फोटो लगा लिया है। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से आप अपने टैब या मोबाइल में wallpaper को चेंज करना चाहो तो इसी तरीके से आप चेंज कर सकते हो modi yogi का फोटो हटाकर। तो फ्रेंड्स ये रही छोटी सी जानकारी। अगर आपको जानकारी थोड़ा सा भी हेल्पफुल और नॉलेजेबल लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।